किसान साथियों नमस्कार। मैं खेमचंद भुवनेश जैविक कृषि फार्म लेखी, डिस्ट्रिक्ट पलवल, स्टेट हरियाणा से बात कर रहा हूँ। मेरा मोबाइल नंबर है eight six zero seven nine triple three seven three. किसान साथियों, आज मैं आपको ये दिखाने जा रहा हूँ कि हम पराली को डीकम्पोज कैसे करते हैं Waste डीकंपोजर के द्वारा। तो देखिए, ये हमारा Waste डीकंपोजर, ये कितना गाढ़ा है ये आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हो। इसे देखने के बाद आपको ये पता चल रहा होगा कि ये कितना गाढ़ा है। ये हाथ भी इसमें ऐसे चिपक रहा है, ये इतना अच्छे तरीके से ये बन चुका है। इसमें देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये ये हमारा साढ़े तीन चार हज़ार लीटर का, साढ़े तीन हज़ार लीटर कम से कम इसमें पानी आता है। इसमें हमने दस किलो गुड़ और करीब बीस लीटर ये Waste डीकंपोजर ताज़ा घोल बना हुआ, करीब पंद्रह दिन पुराना हमने इसमें डाला हुआ है। और जब ये बन करके तैयार हो जाएगा तो जिसमें हमने धान की फसल लगाई थी उसमें हम पानी के साथ में इस पाइप के द्वारा इसको देंगे। और ये देखिए, ये हमने इसमें पाइप लगा रखा है, ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये टुल्लू है, ये अपने आप इसमें मल्टीप्लाई होता रहता है और ये इस बरहा के द्वारा यहाँ से पाइप यहाँ पे डाला जाएगा और ये बरहा के द्वारा इस खेत में जब जाएगा पानी की, तो जो हमारी पराली है उसको डीकम्पोज करेगा और जो एक बहुत ही अच्छी खाद बन करके तैयार हो जाएगी। तो मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि वो खेत जिसमें हमने पराली को हेरोन के द्वारा जुताई कर दिया है, तो मैं देखिए आपको दिखा रहा हूँ वो खेत जिसमें इसको लगा रखा है। तो किसान साथियों, मैं अब आपको ये खेत दिखा रहा हूँ जिसमें हमने जुताई की थी। अब हमें इसके अंदर पानी चलाना है, इसको डीकम्पोज कैसे करना है वो मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये पराली, ये पूरा खेत आप देख सकते हो। अब हमने इसमें जुताई कर दी है, इसमें जो वेस्टेज है ये मिट्टी में दब गया है। और ये हमारा जो धान का खेत है, इसमें हमने पहले भी पूरी फसल के अंदर ही Waste डीकंपोजर डाला था। तीन हज़ार लीटर पर एकड़ के हिसाब से हम इसमें Waste डीकंपोजर डालते थे, जो बहुत ही निरोगी धान हुआ था हमारा। अब ये मेन कारण पराली का है, इसको डीकम्पोज करने का है। तो मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि ये देखिए, ये पराली है, और ये मिट्टी में मिल चुकी है। ये देखिए, जो लास्ट का पानी दिया था, ये जो अब ये अपने आप ही गलने लगा है, ये आप देख सकते हो। और अब इसमें जब पानी चलेगा, साढ़े तीन हज़ार लीटर का पर टैंक पूरा टैंक है। ये एक एकड़ हमारा खेत है, जिसमें हमने धान की फ़सल लगाई थी। अब ये पूरा जो टैंक है वो पानी के साथ में इसको दिया जाएगा और ये पूरी तरह से जब 10 से 12 दिन के अंदर जब ये जुताई के योग्य होगा तो ये पूरी तरह से गल करके एक खाद के रूप में बहुत बढ़िया तैयार होगा। तो मैं सभी किसान भाइयों से यही कहना चाहता हूँ कि वो राष्ट्रीय जैविक कृषि केंद्र गाजियाबाद के द्वारा निर्मित जो हमारा वेस्ट डीकम्पोजर माननीय डॉक्टर साहब किशन चंद्रा जी और डॉक्टर जगत सिंह जी की बड़ी ही कृपा से इसको बनाया गया था तो उनकी मेहनत आज इस पे रंग ला रही है। तो इसको डीकम्पोज करने का जो सबसे बढ़िया जो तरीका है वो यही है कि किसान साथी कम से कम तीन हज़ार लीटर, साढ़े तीन हज़ार लीटर, चार हज़ार लीटर जितना भी ज़्यादा हो सके वो अपनी इस फ़सल के अंदर इसे यूज़ कर सकते हैं। और किसी भी चीज़ को डीकम्पोज करने के लिए जो वेस्ट डीकम्पोजर है, ये बहुत ही अच्छा साधन है। तो मैं सभी किसान भाइयों से यही कहना चाहता हूँ कि वो वेस्ट डीकम्पोजर को अपनाएँ। और आज हमारी सरकार ने, हरियाणा की गवर्नमेंट ने इस पे वेस्ट डीकम्पोजर पे फिफ्टी परसेंट सब्सिडी देने का भी ऐलान किया है। तो सभी किसान भाइयों से अपील करना चाहता हूँ, जो हमारे माननीय डॉक्टर साहब किशन चंद्रा जी की बड़ी ही कठिन मेहनत के बाद ये वेस्ट डीकम्पोजर बनाया गया था, अब उसका उत्पादन भी दोबारा चालू हो रहा है। तो किसान साथियों, कोई भी अपने खेत के अंदर इस पराली पराली को ना जलाएँ और वेस्ट डीकम्पोजर के द्वारा ही इसको आप डीकम्पोज करें। तो सभी किसान साथियों, मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने खेत के अंदर अपनी मिट्टी को अच्छी बनाने के लिए, उसमें ऑर्गेनिक कार्बन बढ़ाने के लिए वो वेस्ट डीकम्पोजर को अपनाएँ। किसान साथियों, मैं आपसे यही अपील करता हूँ और माननीय डॉक्टर किशन चंद्रा जी और डॉक्टर जगत सिंह जी को तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने इस वेस्ट डीकम्पोजर को बनाया। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।